कितने रिजल्ट आएंगे क्या जो अभी तक जो खबरे निकल कर आ रही है कि लगबक 4700 के ही आसपास जो है पर्थन भेज की बहाली को लेकर लगातार बिरुद्पतेशन हो रहा था उसको लेकर कि कितने बहाली आएंगी तो सप्लेपेंटी जल्ट की मांग को लेकर लगातार बिरुद्पतेशन हो रहा था हम लोगों ने परसो भी BPC office गर्दनी भाग के पास BPC office भी सिक्षा भी भाग और सारी चीजों पर मुझे लगता है कि मंतन हुआ है तो पहली बार ये सब खबरे आ गए है कि सप्लेपेंटी जल्ट आएगा और जैसा कि सेक्रेटी महज़े से जो काफी सुर्ख्यों में अभी चल रहा है वो है NIOS का मामला देखिए अब कई प्रेस चैनल वाले थे हमारे से बाचित कर रहे हैं और बता रहे हैं पूछ रहे हैं क्यों कि अभीरती हैं जो NIOS के मामले में काफी गंभीरता से यह सवाल करना है क्योंकि वो कई लोग छटे की बहाली में एक लाग भी सचार लोग की निफ्ती हुई उसमें कई हजार लोग जो हैं डेलेट वाले हैं डेलेट में दो तरह के कोर्स हैं एक NIOS एन अडास्ट्रिय मुक्स चेसों स्थान द्वारा अडास्ट्र निफ्ती है निफ्ती आब जो लकबाग आठारा मेनी अगचोर्स होता है और एक होता है दो साल का कोर्स है जो तो सुप्रीम कोड के फैसले में उत्रा ख़टके मामले में कई लोग गय थे सुप्रीम कोड और सुप्रीम कोड ने Novas के मामले में 18 महेने के डिगडी को हम अमानने करार देते हैं, तो सारी चीज़े अब असपस्ट हो गई, अब ये बाते बिलकुल अभेर्थियों के मन में हैं, कई लाग अभेर्थियों हैं, जो परतम फेज के बहाली में जो है, परिछा दिये, कई हजार निक्त भी है, वे भी सलस्थानों में वो ध बिलेट वाले और नईवेस वाले, दोनों के मामने पर कुछ बाते सिख्षा के अपर मुक्साचीव के के पाठक द्वारा ये बयान दिया जा रहा है पर इसमें, कि परतम फेज की बहाली में, आनि जो अभी परतम फेज की बहाली चल रही है, इसमें वो सेफ है, ऐसा वो कह इकती हो, या संस्थान हो, या आयोग हो, या संगठन हो, या देश के तवाम राज्यों की जितनी भी एजनसी परिचा कराने वाली है, सबके पास जो गाइडलाइन है, वो इसी संदर में है, कि एना यूएस के मामले में, बिल्कुल वो सच्छे बगर करती है, तो वो जो पर अगर राजसकार को निर्न लेती है, तो वो अस्पस्टे करन तुरंत कर देगे, क्योंकि कई लाज परिच्छारती है, ऐसे है, जो सेकेंड फेच के बहाली में, जिसके परिच्छाए सबको पता है, कि 7 दिसम्बर से 5 दिसम्बर तक जो है, आयोजीत हो नहीं है, तो काफी तयारियों के साथ नियुएस वाले डियलेट वाले जो है, वो है, तो नियुएस के मामले में अस्पस्टिक करन अगर आया है, शिछार क्या पर मुक्सचिब का, अगर ये बार सच है, कि 6 फेज में वो सेफ रहेंगे, 7 दिसम्बर तक पता है, जो परिच्छा है, दू भी सकार है, वो जरूर कोई न कोई नोटीस निकालेगी, NCT के तरफ से भी नोटीस आना चाहिए, कि नियुएस में डियलेट वाले का क्या मानने की डिगरी अब आगे होगी, नहीं होगी, प्रत तो इतना जरूर है कि इन सकार और बिहार सकार, अदेश के तमाम राजों की स जो सिख्छा के निफ्ती करती है, उस सब मामले में इन आई वेस की डिगरी को कहीं ने कहीं, वो मानता अगर दे रही है, तो किस चरण में प्रत तो बिहार सकार जल से जल इस मामले में अस्पस्टिक करन कर दे, क्योंकि लगातार जो चीजे हैं, वो प्रेस में कई लोग घ पता है कि B8 के मामले में 11 अगर्ष्ट को फैसला आया, उसके बाद क्या हुआ, कि B8 वाले 125 में प्रत्मिक सिख्छक में उनकी योगिता को जो सवाप्त कर दे गई, उसके लिए DL8 के डिगरी को जो है, वो मानता मिली तो सुप्रीम कोट के फैसले के बाद जैसे ही आया, ब तो कि सुप्रीम कोट के फैसले का सब को सम्मान करना होता है, कोई भी उससे बच नहीं सकता है, इसलिए अब N.I.U.S. के मामले में DL8 के डिगरी वाले के लिए क्या छटे चरन में वो बाहर होंगे, या या अभी जो सेकेंड फैस के बाहली है, उसमें उनकी क्या मानता रह है कि या परताम फेज में जो लोग निव्थ हो गए है, वो लोग बाहर होंगे, तो सारी चीजों पर अब 2022 के फैसले के बाद क्या होगा नहीं होगा, इतना जरूर है कि N.I.S. के मामले में निश्चित रूप से राजिसकार को तुरन तुर असपस्टि करन करना चाहिए, और आने वाले समय में क्या होगा नहीं होगा, इस बात पर हम पूरी तरह से नजर बनाएं हुए साथियों, जो भी जनकारी देंगे, आपको अपडेट देंगे, और अब मामले में क्योंकि हम छात्रों के साथ कोई न्याय अन्याय नहीं हो, और सारी चीजों पर हम झाले